हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। और आज है Saturday, वीकेंड है, तो एक हफ्ता जॉब के बाद आज वीकेंड है। तो अभी हम जा रहे हैं बाहर, सोचा आज फुल डे बाहर स्पेंड करेंगे। तो ब्रेकफास्ट कर लिया है, कल का लेफ़्ट ओवर राइस था तो जस्ट एक फ्राइड राइस जैसा बनाया और वो खाया। और अभी पहले Costco जाएंगे, फिर वहाँ से फिर मॉल जाना है।
हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. Hope all are doing good. तो लास्ट फ्राइडे को मैंने वीडियो पोस्ट नहीं करी थी, I was not well, तो इस वजह से मैं वॉइस ओवर नहीं कर पाई। वीडियो एडिट वगैरह करके मैंने रखा था, पर फ्राइडे जब मैं रिटर्न आई तो I was not feeling well, बहुत ज़्यादा सर्दी हो रखी थी and I was feeling feverish. तो फिर I thought कि चलो लेट्स टेक अ ब्रेक, तो मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया। तो now I am back. अभी भी सर्दी है but now I am okay. तो Saturday का दिन था तो we thought कि चलो पूरा दिन बाहर स्पेंड करते हैं। तो ब्रेकफास्ट करके हम निकले थे। तो पहले हम Costco गए थे, फिर वहाँ से अभी हम मॉल आए हैं। ये अरवाइन मॉल है, this is open mall. तो पहले हम यहाँ पे लंच करेंगे क्योंकि इट्स ऑलरेडी लंच टाइम, और फिर उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ी देर स्पेंड करेंगे। और ये जगह मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, यहाँ पे सारे शॉप्स भी है और फिर ऐसे ना खुला खुला है पूरा। अगर आपको शॉपिंग करनी है कर सकते हो, या फिर सिर्फ विंडो शॉपिंग। और बैठने के लिए भी बहुत सारी जगह है, जस्ट आपको आके बैठना है, रिलैक्स करना है तो भी आप यहाँ पे आ सकते हो। और चिल्ड्रंस एरिया भी एक है, प्ले एरिया जो अभी यहाँ पे दिख रहा है, वहाँ अगर बच्चों को खेलना है तो थोड़ी देर वो खेल सकते हैं। और यहाँ पे एक इंडियन रेस्टोरेंट है छोटा सा, तो हम आए हैं वहाँ पे। तो ये हमने फूड ऑर्डर किया है, बच्चों के लिए किड्स मील लिया था। वन्या को वड़ा पाव चाहिए तो, तो वड़ा पाव लिया, मैंने बरीतो लिया, पर वो बरीतो काफ़ी बड़ा था, it was quite too big, I couldn't eat all of it. Taste काफ़ी अच्छा था पर साइज़ में काफ़ी बड़ा था। और बस फिर उसके बाद ऐसे ही हम शॉप एक्सप्लोर कर रहे थे। और ये क्यू करके एक शॉप है, लेटर क्यू, तो उसमें ना बहुत सारे आपको टॉप्स या फिर कार्डिगन्स ऐसे आप मिल जाएंगे। और प्राइस भी काफ़ी अच्छे प्राइस में डील में आपको मिल जाएंगे, क्लिप्स, हेयर बैंड्स। तो जब भी मैं ये शॉप देख, देखती हूँ क्यू, तो I do visit. तो इस शॉप से मैंने एक पोल्का डॉट्स का एक शर्ट लिया मेरे लिए, एक सिल्क का शर्ट काफ़ी अच्छा लगा था मुझे। और भी बहुत कुछ था पर अभी फ़िलहाल कुछ शॉपिंग नहीं करनी थी, तो पर वो शर्ट मुझे अच्छी लगी तो वो मैंने ले ली।
शूज़ सैंडल्स में भी बहुत सारे ऑप्शंस थे and they were so heels इतने बड़े बड़े थे। काफ़ी सारे ऑप्शंस है, ये शॉप अच्छा है। और फिर उसके बाद एक कैंडल का शॉप है, वहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फ्रेगरेंसेस की कैंडल्स और बॉटल्स आपको मिल जाएंगे। काफ़ी अच्छा था। So I just came in to explore. Almost शाम तक हम मॉल में ही थे, वहीं पे हमने स्टारबक्स में कॉफ़ी ली और फिर हम around six six thirty we return back home. और आज है मंडे नाइट, तो मैं कल लंच की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो कल मैं कढ़ी बनाने वाली हूँ, तो क्विकली रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। तो कढ़ी बनाने के लिए मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच धनिया लूँगी और एक चम्मच ज़ीरा लूँगी और उसके बाद थोड़े से ब्लैक पेपर, पाँच छः के करीब ब्लैक पेपर हम इसमें ऐड करेंगे। और फिर सूखी लाल मिर्च इसमें तीन चार ऐड करूँगी और उसके बाद दो इंच के करीब अदरक और फिर हरी मिर्च। तो ये सब मैंने मिक्सर जार में डाल के रख दिया है, कल सुबह मैं पीसूँगी। एक्चुअली अभी मैं पीस के रखने वाली थी, पर कोकोनट को मैंने ना फ्रीज़र से निकाला नहीं था, तो वो अभी थॉ नहीं हुआ है, तो ऐसे ही रख दूँगी, कल सुबह पीसूँगी। और एक कटोरी में चना दाल मैंने लिया है, एक टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा, तो वो भी मैं कल सुबह उठते के साथ ही पानी में भिगो दूँगी, सोक कर दूँगी और फिर एक आधे घंटे बाद फिर हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो आज है ट्यूसडे मॉर्निंग, तो बस अभी उठते के साथ ही मैंने पानी ले लिया है, दूध गर्म करने रख दिया है और सब्जी के लिए बीन्स और कैरेट मैंने ऑलरेडी चॉप करके रखी थी, तो छोटे कुकर में मैं एक सीटी चढ़ा दूँगी, तो फिर अच्छे से उसके बाद सिर्फ तड़का ही देना है। और यहाँ पे टैमरिंड मैंने सोक किया था रसम बनाने के लिए, तो उसको भी मैं पल्प निकाल के रख लूँगी। साथ ही साथ जो भी बर्तन वगैरह थे सिंक में मैंने वॉश कर दिया है, तो ड्राई करके उसके जगह पर रख दूँगी। तो सुबह अगर मैं जल्दी थोड़ा उठती हूँ ना, तो काम थोड़ा टाइम से हो जाता है, एकदम पूरा रश नहीं होता। और अगर आपको पता है कि क्या बनाना है, कुकिंग में क्या करना है, वैसे आप अगर मील प्रेप करके रखते हो तो काम काफ़ी आसान हो जाता है और फटाफट हो जाता है। You can go with the flow. नहीं तो फिर सुबह उठ के फिर सोचते बैठो क्या बनाऊँ, फिर आ, लगता है कि यार ये तो काटना पड़ेगा, ये तो तैयार नहीं है, तो बहुत टाइम उसमें जाता है और फिर मूड भी ख़राब होता है। तो उठते के साथ ही मैंने ये चना दाल सोक करके रखा था पानी में, अच्छे से वो सॉफ्ट हो गए हैं। तो मिक्सचर जार में कल सब रेडी करके रखा था, तो चना दाल ऐड किया है, कोकोनट इसमें ऐड किया है, थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक हम अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे।
कढ़ी की रेसिपी इससे पहले भी मैंने चैनल में शेयर की है आई गेस. और लंच बॉक्स में आज मैं उपमा बनाऊंगी, वेजिटेबल उपमा। तो उसके लिए वेजीज़ मैंने ग्रीन पीस, कॉर्न वगैरह ली है, तो वेजीज़ वगैरह डाल के मैं रवा उपमा बनाऊंगी। तो सिंपल सा तड़का देंगे मस्टर्ड सीड्स में उड़द की दाल और हरी मिर्च। करी पत्ता इस बार इंडियन स्टोर में अवेलेबल नहीं था। प्याज ऐड किया है, प्याज को अच्छे से हम भून लेंगे। उसके बाद मैंने कॉर्न और ग्रीन पीस ऐड किया है, अच्छे से उसको सौटे करेंगे। फिर गर्म पानी डाल के फिर सूजी ऐड करके नमक और थोड़ा सा शक्कर और बस मिक्स कर देंगे और फिर उपमा विल बी रेडी। तो ये कढ़ी के लिए जो हमने पीसा था वो एक बर्तन में डाला है और बटर मिल्क ऑलरेडी रेडी करके रखा था, तो बटर मिल्क ऐड किया है, हल्दी और नमक। तो बस इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि उसमें कोई लम्स ना हो। और ये मैंने वाइट पम्पकिन बॉईल करके रखी थी तो वो हम उसमें ऐड करेंगे और लो फ्लेम में कढ़ी को अच्छे से कुक होने देंगे। अगर फ्लेम हाई रखेंगे तो कढ़ी फट सकती है, तो गैस का फ्लेम लो ही रखा है और बस कढ़ी बनती रहेगी। और वहाँ पे रसम भी अच्छे से कुक हो गया था, टमाटर को मैश करके मैंने दाल ऐड किया है और बस सब्जी भी यहाँ पे ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। तो बीन्स सॉरी कैरेट और बीन्स को मैंने कुकर में एक सीटी लगाया था तो कुक हो गए हैं। बस मैंने सिंपल सा तड़का दिया, ऊपर से मैं कोकोनट से गार्निश करूँगी और सब्जी ऑल्सो इज़ रेडी. तो यहाँ पे मैं कुछ फ्रूट्स कट कर दूँगी ब्रेकफास्ट के लिए, तो एप्पल्स और पेयर मैंने कट कर ली है। तो एक साथ बैक टू बैक चारों ही जो गैस स्टॉप है वो ना मॉर्निंग आवर्स में यूज़ हो जाती है और काम जो है वो फटाफट हो जाता है। वन्या तो खुद से नहा लेती है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि बच्चों को स्कूल ड्रॉप करने से पहले ही मैं कुकिंग पूरा फिनिश कर दूँ और फिर मैं उनको स्कूल ड्रॉप करके आती हूँ और सिर्फ जो क्लीनिंग का पार्ट है वो करती हूँ। तब तक ये जो गैस स्टॉप है वो भी थोड़ा ठंडा हो जाता है तो क्लीनिंग भी इजी रहता है। तो कढ़ी और रसम दोनों ही रेडी है, बस उसमें तड़का लगाना है। फाइनल सब्जी तो रेडी हो ही गई है। चावल भी मैंने कुकर में चढ़ा दिया है, तो सारा कुकिंग हो गया है। मीठा मैंने अभी कुछ नहीं बनाया है क्योंकि टाइम कम पड़ेगा, तो इसलिए मैंने पहले ही इंडियन स्टोर से काजू कतली की एक बॉक्स लाई थी बर्फ़ी, तो वही मैं भगवान के पास रख दूँगी। और उपमा रेडी है, लंच बॉक्स में पैक कर दूँगी। और आज बच्चों के स्कूल में पिक्चर डे है, तो दोनों ही ही सेम सेम ड्रेस पहना है, तो उनकी मैंने थोड़े से पिक्चर्स ली। तो बस अभी मैं उनको स्कूल ड्रॉप करके आऊँगी।
तो बच्चों को स्कूल ड्रॉप करके मैं घर आ गई हूँ और happy Gudi Padwa, happy new year to all of you. और वर्किंग डेज़ में अगर कोई फेस्टिवल आता है ना तो उसे अच्छे से आप सेलिब्रेट नहीं कर पाते हो। तो प्रसाद के लिए मैंने काजू कतली लाई थी तो वही मैंने भगवान के पास रखा है और रखा था दो तीन बर्फ़ी, तो पर बच्चों ने स्कूल जाने से पहले एक एक बर्फ़ी खा ली। तो बस अभी मैं किचन को वाइंड अप करके टेबल पे सब खाना मैं रख दूँगी और किचन को पूरा मैं क्लीन कर दूँगी। ये जो पूरा टाइम है वो कैसे भागता है, टाइम निकलता है पता ही नहीं चलता। उठती मैं फाइव फोर्टी के करीब हूँ, पर मैं घर छोड़ने तक पूरा बैक टू बैक कुछ ना कुछ काम लगा ही रहता है। तो बस टेबल को मैं अच्छे से सेट कर लूँगी, किचन को मैं पूरा टाइडी अप कर दूँगी और मैंने लंच और डिनर दोनों के लिए ही खाना मैंने बना दिया है। तो एक अच्छा होता है अगर सुबह सारी कुकिंग हो जाती है तो at least half of the day मुझे कुक किचन में ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता। सो इवनिंग टाइम थोड़ा फ्री मिलता है। अगर मैं बस एक टाइम का कुक कर रही हूँ हाँ तो फिर मुझे शाम का आके फिर बनाना पड़ता है। तो जिस दिन मैं सांभर रसम बनाती हूँ मैं पूरे दिन का ही बना देती हूँ, सुबह और शाम का। वीकली थ्री डेज़ में सांभर रसम बनाती हूँ और बाकी के दिन फिर मैं सुबह एक ही टाइम का कुछ बनाती हूँ। सुबह या फिर सिर्फ दाल बना दिया या फिर सिर्फ सांभर बना दिया या फिर लंच बॉक्स में अगर मैंने कुछ मिक्स्ड राइस पैक की है जैसे कि लेमन राइस, कैप्सिकम राइस ऐसे, तो लंच में सिर्फ रसम बनाऊंगी और फिर रात को हम कुछ लाइट सा स्नैक यानी रोटी चपाती या फिर कुछ और ऐसे डोसा इडली ऐसे खा लेते हैं। So it depends, but mostly Monday Thursdays और बीच में एक दिन मैं ऐसे फुल मील्स रेडी कर देती हूँ। तो किचन क्लीनिंग पूरा सब हो गया है, तो अभी मैं बस नाश्ता कर रही हूँ। और आज ये मैंने एक नया कुर्ता पहना है, आज के दिन कुछ नया पहनते हैं because it's a new year. और बस फिर नाश्ता करके मैं फिर स्कूल के लिए निकलूँगी। तो बस यही था मेरा आज का Vlog. होप करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। If you are liking the contents of my channel, stay connected, consider subscribing. Every Tuesdays and Fridays I post videos. So I will see you in my next video. Till then, take care and bye bye.